Hello everyone, welcome to Modern Life Hacks. Knee pain is a common complaint that affects people of all ages. Knee pain कई कारणों से हो सकते हैं। It can be due to many causes such as obesity, मोटापा। इसमें सारा वजन घुटने ले रहे हैं, इसीलिए पेन हो रहा है क्योंकि घुटने दब रहे हैं। जैसे ही आप थोड़ा वजन कम कर लेते हैं, you automatically feel all right. दूसरा है एज रिलेटेड प्रॉब्लम, ऑस्टियोआर्थराइटिस। ये बहुत ही कॉमन है। Over a period of time, समय के साथ साथ इसमें हड्डियां घस जाती है। तीसरा है स्पोर्ट्स इंजरी, जैसे कि hockey players, football players, cricket players etcetera. इसमें खेल के दौरान नी में कोई इंजरी हो जाती है तो पेन स्टार्ट हो जाता है। There can also be fold knee pain. इसमें क्या होता है, अगर हम सीढ़ियां चढ़ते हैं तो हमारे नीज फोल्ड होते हैं तो हमें पेन होता है, और अगर हम जमीन पे या कहीं पे भी नीज फोल्ड करके बैठते हैं, यानी कि पालती मार के बैठते हैं, तभी भी कई लोगों को पेन होता है। एक और है स्ट्रेट knee pain. जब तक हम पालती मार के बैठे हैं, यानी कि नीज को फोल्ड करके बैठे हैं, तब तक तो ठीक है। जैसे ही हम लेग्स को स्ट्रेट करते हैं, पाँव को सीधा करेंगे तो हमें पेन होगा, सीढ़ियां उतरते वक्त पेन होगा। सो बेसिकली आपको कोई भी टाइप का knee pain हो तो उसका acupressure ट्रीटमेंट एक ही है जो मैं आपको अभी बताने वाली हूँ, और वो बहुत ही Effective है एंड easy है।
यहाँ पे मैंने पेशेंट का लेफ़्ट हैंड ले लिया है। लेफ़्ट हैंड में टॉल फिंगर जो है हमारी, वो रिप्रेजेंट करता है लेफ़्ट लेग को और रिंग फिंगर रिप्रेजेंट करता है राइट लेग को। सिमिलरली पेशेंट के राइट हैंड में टॉल फिंगर हो जाएगा right leg and ring finger हो जाएगा लेफ़्ट लेग। यहाँ मैंने पेशेंट का लेफ़्ट हैंड ले लिया है और यहाँ पे मैंने टॉल फिंगर लिया है। तो ये टॉल फिंगर का जो ये नकल्स वाला एरिया है ना, ये वाला back side and front side यहाँ एंड साइड्स में, तो ये पूरा नी रिप्रेजेंट करता है। तो ये हमारा नी एरिया हो गया है। तो अब हम इसे अच्छे से हाथ से स्टिमुलेट करेंगे। ये एकदम इम्पॉर्टेंट एरिया है नी का, और ये साइड्स भी जनरली हमें यही एरिया पे पेन होता है, या बीच में नकल्स में या साइड्स में। तो अच्छे से हम स्टिमुलेट कर देंगे इस एरिया को। हम दिन में कितनी भी बार स्टिमुलेट कर सकते हैं, इससे भी काफ़ी फ़ायदा मिलता है। अब as part of colour therapy मैंने यहाँ पे ग्रीन मार्कर पेन लिया है, यहाँ सेंटर मार्क कर दिया है नकल्स पे, और मेरे राइट साइड की तरफ मैं सर्कुलर वे में ड्रॉ करती जाऊंगी। देखो इस तरह से ग्रीन मार्कर पेन से ये देखो, ये नी एरिया हो गया है मेन, ये फुल कवर करना है साइड्स तक, यहाँ पे इस तरह से यहाँ तक मैं करूँगी और इतना पार्ट मैं छोड़ दूँगी, सिर्फ इतना सा पार्ट। ये इतनी सी जगह हमें छोड़ देनी है, वो आगे पता चलेगा क्यों। अब मैंने ब्लू मार्कर पेन ले लिया है और मैं बिल्कुल जगह नहीं छोड़ूंगी, ग्रीन लाइन के ऊपर नीचे दोनों तरफ मुझे ब्लू मार्कर पेन से ड्रॉ करना है सर्कुलर वे में। और ये देखो इस तरह से ड्रॉ करना है कि हमारे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स सब कवर हो जाते हैं। ये है नी के इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो जिस पे मैंने मार्कर पेन से ड्रॉ किया है। ये हो गया, दोनों तरफ मैंने ब्लू मार्कर पेन से कर दिया है और इतनी जगह हमें छोड़ देनी है। अब as part of seed therapy मैंने मेथी सीड्स लगाए हैं पेपर टेप पे। एक जगह कम छोड़ा है पेपर टेप और दूसरी तरफ ज़्यादा। जहाँ कम छोड़ा है उसे मैं वो एम्प्टी स्पेस पे चिपका दूंगी और अच्छे से रैप करना है मुझे, चिपकाते हुए टाइटली अच्छे से सिक्योर करना है मुझे ताकि ये खुले नहीं। ये देखो एग्जैक्टली वो एरिया तक मतलब पूरा कवर हो गया है जो हमारा अफेक्टेड एरिया है नी। सब जगह मेथी लग चुका है अच्छे से, प्रॉपरली सिक्योर कर दिया टाइटली। seed therapy मुझे रात में ही करना है और जब भी याद आए मैं रात में अपने उंगलियों से दबा भी सकती हूँ ताकि एडेड बेनिफिट मिले और स्टिमुलेशन का, लेकिन seed therapy रात में ही करना। अब किसे भी अगर राइट नी में पेन होगा तो हम पेशेंट का राइट हैंड लेंगे और टॉल फिंगर लेंगे। उसमें ये नक्कल वाला एरिया जो है, ये देखो ये वाला एरिया एंड साइड्स, ये एरिया को हमें अच्छे से स्टिमुलेट करना है पहले, जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ कितनी भी बार आप कर सकते हैं। यहीं पे पेनफुल पॉइंट कहीं मिलेगा आपको, इसे स्टिमुलेट करना है। और सिमिलर वे में वापस अगेन मैं ये लूँगी ग्रीन कलर मार्कर पेन और उससे मैं यहाँ सेंटर मार्क करूँगी एंड टूवर्ड्स लेफ़्ट, मेरे लेफ़्ट साइड में जाऊँगी। देखो यहाँ सर्कुलर वे में जाऊँगी इस तरह से सब इम्पॉर्टेंट एरिया को कवर करते हुए। देखो इस तरह से मैंने मार्क कर लिया है ग्रीन कलर से और उतना जगह हमें छोड़ देना है टेप के लिए। अब मैं सिमिलर वे में ब्लू कलर मार्कर पेन भी लूँगी और ग्रीन के दोनों तरफ मैं ड्रॉ करती हुई जाऊँगी सर्कुलर वे में, और जगह मुझे बिल्कुल नहीं छोड़ना है ग्रीन एंड ब्लू के बीच में। तो इस तरह से ऊपर नीचे दोनों साइड को मैं प्रॉपरली कवर कर दूंगी ब्लू कलर मार्कर पेन से। तो ऐसे हमें करना है, इतना जगह छोड़ना है हमें पेपर टेप स्टिक करने के लिए। तो ये हो गया हमारा color therapy.
अब as part of seed therapy मैंने ये पेपर टेप पे मेथी सीड्स को अच्छे से चिपका दिया है और जहाँ कम जगह जहाँ मैंने पेपर टेप का छोड़ा है वो मैं एम्प्टी स्पेस पे देखो अच्छे से स्टिक करूँगी मेरे टॉल फिंगर पे एंड फर्मली एकदम सिक्योर करूँगी। देखो टाइटली सिक्योर कर रही हूँ एंड रैप कर रही हूँ अच्छे से कि एकदम फर्म पड़ा रहे। एंड seed therapy मुझे रात को ही करना है, दिन में नहीं करना है। रात को अच्छे से सिक्योर रहता है। एंड जब भी याद आए मुझे रात को, हमें अपने हाथों से या, अ, उंगलियों से, थंब से दबा देना है ताकि उसका एडेड बेनिफिट हमें सारी रात मिलता रहे। जिससे भी knee pain हो आप लोग ज़रूर ये ट्रीटमेंट ट्राई करना, बहुत ही Effective है। And I am gonna go today one step further. मैं आज जो एक्सरसाइज आपको बता रही हूँ, जिन्हें भी लेग पेन या knee pain कुछ भी हो, ये एक्सरसाइज ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही बेनिफिशियल है। हमें एक चेयर पे बैठना है इस तरह से कि हमारे फीट ग्राउंड को टच ना हो पाए, और अगर टच हो रहे हैं तो हमें दो पिलो लगाना है चेयर पे, फिर बैठना है। फिर दोनों पाँव को हमें ऐसे एक एक बार में खोलना है, स्ट्रेट करके पाँच काउंट तक वहाँ होल्ड रखना है, फिर नीचे ले लीजिए पाँव, फिर दूसरा लेग फाइव सेकेंड्स तक होल्ड करो, फिर वापस से नीचे। ऐसे दोनों पाँव में पाँच पाँच बार करना है। खाने से पहले करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, नहीं तो कभी भी कर सकते हैं। इससे हमारे लेग के मसल्स बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे एंड ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होगा नीज़ में। इसीलिए नीज़ की बोन्स को, लिगामेंट्स को, कार्टिलेजेस को बहुत ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट्स मिलेगा थ्रू ब्लड। ब्लड ही लेके जाएंगे सब, so they will heal faster. तो make it a part of your routine.
Healthy citizens are the greatest asset any country can have. So guys, remain healthy and work towards it, okay? And my next video is gonna be about energy points. हमें एनर्जेटिक कैसे रहना है उसके बारे में मैं, मैं आपको बताने वाली हूँ। So guys, thank you so much for watching my video. Bye bye, take care.